तो गाइज आज Smackdown पर फिर से wwe ने Randy Orton versus Cody Rhodes का मैच टीज कर दिया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बैक स्टेज कोडी रोड्स बैठे होते हैं, जहां पर उनके बगल में अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप रखी होती है। इसके बाद वहां पर रैंडी ऑर्टन आते हैं और वो भी उनके बगल में बैठ जाते हैं, जहां पर एक नजारा ऐसा आता है जहां पर बीच में अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप होती है, एक साइड कोडी रोड्स होते हैं और एक साइड रैंडी ऑर्टन होते हैं। तो कहीं ना कहीं ये भी एक टीज था। रैंडी ऑर्टन कोडी रोड्स से कहते हैं कि मैंने अभी सुन लिया कि सोलो सिकोआ ने क्या कहा, तो इसीलिए काफी सारे चांसेस है कि तुम्हें वहां पर रिंग में काफी सारे समोन्स मिले और मैं जानता हूं कि तुम मुझे अपने साथ वहां पर नहीं ले जाना चाहते, लेकिन कोडी मैं तुम्हें बता दूं, तुम्हें पसंद हो या फिर ना हो, अगर तुम्हें जरूरत पड़ेगी तो मैं वहां पर जरूर आऊंगा। मैं हमेशा तुम्हारी मदद करूंगा, भले ही आज केविन ओवेंस यहाँ पर नहीं है, क्योंकि उसकी फैमिली को हमसे ज्यादा उसकी जरूरत थी। और हर चीज का एक एंड होता है और जब ब्लड लाइन के साथ सारा बिजनेस खत्म हो जाएगा तब यहाँ लॉकर रूम में काफी सारे ऐसे बंदे हैं जो कि तुम्हारे अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के पीछे आने वाले हैं। यहाँ पर रैंडी ऑर्टन कहीं ना कहीं टीज कर रहे थे कि वो भी कोडी रोड्स के पीछे आएंगे, लेकिन रैंडी यहाँ पर बातों को घुमाकर कहते हैं कि अगर ऐसा होता है तो तब भी मैं तुम्हारे साथ होने वाला हूँ। इतना कहकर रैंडी ऑर्टन वहां से चले जाते हैं और ये सेगमेंट यहीं पर खत्म हो जाता है। कहीं ना कहीं रैंडी ऑर्टन ने यहाँ पर अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप मैच टीज कर दिया, जो कि उनके बीच और कोडी रोड्स के बीच होगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।